स्वागत है आप सभी का आपके अपने प्यारे से YouTube channel M S twelfth institute में। आज के जो इस क्लास में हम लोग करेंगे class 12th Hindi 100 marks का गद्य खंड का जो चैप्टर 4 है, इस चैप्टर का पूरा निचोड़ करने वाले हैं हम लोग वन लाइनर के रूप में, जो आप सभी को बहुत ही आसानी में याद होगी। तो इसीलिए आप सभी जितने भी स्टूडेंट अगर class 12 का फाइनल बोर्ड एग्जाम 2024 में देना चाहते हैं तो आप लोग जो इस क्लास को एक बार अच्छे से देख लीजिएगा दोस्तों। इसे देखने के बाद आप सभी को इस चैप्टर का कहीं से भी ऑब्जेक्टिव पूछे जाएंगे तो इससे बाहर नहीं पूछे जाएंगे और 100% है आप लोग जो है एक भी क्वेश्चन इस चैप्टर का गलत नहीं करेंगे दोस्तों। और हाँ, जो भी स्टूडेंट अगर 1 से 3 चैप्टर नहीं देखे हैं तो आप लोग प्लेलिस्ट से जाकर के जरूर देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट बना दिया गया है और पीडीएफ जो है आप सभी को टेलीग्राम चैनल में दे दिया गया है, तो वहां से आप लोग डाउनलोड कर लीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए हम लोग जो है क्लास को शुरू करते हैं, बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। देखिए वन लाइनर इसीलिए दिया जा रहा है ताकि आप सभी को जल्दी यानी आसानी में याद हो। ठीक है, तो इसीलिए आप सभी जो है ये नहीं सोचिएगा कि ऑप्शन नहीं रहता है याद करने में, यानी आंसर नहीं लगा पाते हैं या फिर कुछ ऐसा कुछ नहीं सोचिएगा, बस आप सभी को याद रखना है, फाइनल एग्जाम के लिए तैयारी करना है, ना कि आप सभी को यहाँ पर यूट्यूब चैट में दिखाने के लिए। ठीक है दोस्तों, तो फाइनल एग्जाम की तैयारी आप लोग कर रहे हैं तो फाइनल एग्जाम की तैयारी फाइनल एग्जाम की तैयारी के तरह करें। ठीक है, तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है कि अर्धनारीश्वर पाठ के लेखक कौन है। तो अर्धनारीश्वर पाठ के जो लेखक है यानी राइटर जो है वो कौन है दोस्तों, तो आप सभी को याद रखना है रामधारी सिंह दिनकर है। ठीक है, और ये क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों 2021 में पूछा गया है। ये कैसे पूछा गया है, दो तरह से पूछा गया है दोस्तों। देखिए आप सभी को बता देते हैं, पहला जो पूछा गया है कि अर्धनारीश्वर पाठ के लेखक कौन है और दूसरा पूछा गया था अर्धनारीश्वर किसकी रचना है। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, और 2021 में साइंस वाले को और आर्ट्स वाले को दोनों को पूछा गया था, दोनों तरह से। ठीक है, तो इसलिए आप सभी आप सभी याद रखिएगा अर्धनारीश्वर पाठ के लेखक कौन है, रामधारी सिंह दिनकर है। ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दूसरा नंबर, दूसरा नंबर क्या है कि रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कहाँ हुआ है। तो रामधारी सिंह दिनकर का जो जन्म हुआ है तो वो कहाँ हुआ है दोस्तों, तो वो बेगूसराय बिहार में हुआ है। ठीक है, कभी कभी पूछ देते हैं कि रामधारी सिंह दिनकर का जन्म बिहार के किस जिले में हुआ है, तो आप सभी को याद रखना है बेगूसराय जिले में हुआ है। और कब हुआ है, तो वो 23 सितंबर 1908 को हुआ है। ठीक है दोस्तों, क्लियर, आप सभी को याद रखना है रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कब हुआ है, तो वो 23 सितंबर 1908 को हुआ है। कहाँ हुआ है, बेगूसराय बिहार में हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं तीसरा नंबर, मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है दोस्तों, ये क्वेश्चन आपका 2022 में आर्ट्स वाले को पूछा गया है। ठीक है, कि रामधारी सिंह दिनकर के पिता का क्या नाम था, तो आप सभी को याद रखना है रामधारी सिंह दिनकर का जो पिता का नाम था वो रवि सिंह था। ठीक है दोस्तों, याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन चार नंबर, चार नंबर क्या पूछा गया है कि दिनकर जी की पहली काव्य पुस्तक कौन सी है। तो दिनकर जी की जो पहली काव्य पुस्तक है तो वो कौन सी है दोस्तों, तो आप सभी को याद रखना है प्रणभंग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं फाइव नंबर, फाइव नंबर क्या पूछा गया है कि दिनकर जी की पहली कविता कब प्रकाशित हुई। देखिए दिनकर जी की जो पहली कविता है तो वो कब प्रकाशित हुई, तो वो यानी 1925 में प्रकाशित हुई थी। ठीक है, याद रखना है।
दिनकर जी की जो पहली कविता कब प्रकाशित हुई थी वो 1925 में, और ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कब क्या पूछा गया, सिक्स नंबर। सिक्स नंबर क्या पूछा गया है यहाँ पर, यानी नहीं, नहीं नहीं है, यहाँ पर नारी होगा, नारी और नर, यहाँ पर नारी और नर होगा। एक ही धर्म की डाली दो प्रतिमाएं हैं, ये पंक्ति किस शीर्षक पाठ की है? तो ये शीर्षक जो है ना, देखिए नारी और नर एक ही धर्म की डाली दो प्रतिमाएं हैं, तो ये जो पंक्ति है ना वो अर्धनारीश्वर की है, ठीक है, याद रखना। और इसके लेखक का नाम क्या है, रामधारी सिंह दिनकर है। रामधारी सिंह दिनकर का जन्म कहाँ हुआ है? तो रामधारी सिंह दिनकर का जन्म बेगूसराय बिहार में हुआ है, तेईस सितंबर 1908 को। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं, सेवन नंबर। सेवन नंबर क्या पूछा गया है कि दिनकर जी को निम्न में से कौन सा पुरस्कार दिया गया है? तो दिनकर जी को जो पुरस्कार से सम्मानित किया गया है वो पद्म भूषण से किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं एट नंबर। एट नंबर क्या है कि दिनकर जी का जन्म बिहार के किस जिले में हुआ था? तो आप सभी को बताया ना कि बिहार के किस जिले, जिले भी पूछ सकता है, तो वो बेगूसराय जिले में हुआ। Next question nine number, Urvashi के रचनाकार कौन है? तो उर्वशी के रचनाकार जो है वो रामधारी सिंह दिनकर है। और उर्वशी रचना, उर्वशी कृति के वजह से जो रामधारी सिंह दिनकर को जो है ना क्या मिला था, यानी भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, ठीक है दोस्तों। रामधारी सिंह दिनकर को भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार उर्वशी कृति के कारण मिला था, ठीक है। तो उर्वशी के रचनाकार कौन है, रामधारी सिंह दिनकर है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं टेन नंबर। टेन नंबर क्या है कि अर्धनारीश्वर किस विधा से संबंध है? तो अर्धनारीश्वर का संबंध जो है कौन से विधा से है? तो विधा में क्या क्या आता है, जैसे कि निबंध, कहानी, एकांकी, व्यंग, ये सब ऑप्शन में दे देंगे आप सभी को। तो याद रखना है अर्धनारीश्वर जो है वो एक एकांकी है, बातचीत निबंध है। उसने कहा था क्या है, तो उसने कहा था एक कहानी है। संपूर्ण क्रांति क्या है, तो एक भाषण है। ऐसे आप सभी को पूछे जाते हैं दोस्तों, ये सब आप सभी को करा दिए हैं, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं ग्यारह नंबर, अर्धनारीश्वर शीर्षक पाठ में कौन स्वयं वृत्त बन गया और नारी को उसने कली मान लिया? देखिए अर्धनारीश्वर शीर्षक पाठ में कौन है जो खुद वृत्त बन गया और नारी को जो है उसने कली मान लिया, तो वो एक पुरुष है, ठीक है दोस्तों। इसका राइट आंसर क्या होगा, पुरुष होगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन बारह नंबर, अर्धनारीश्वर शंकर और पार्वती किस प्रकार का रूप है? तो देखिए ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है कि अर्धनारीश्वर शंकर और पार्वती का कैसा रूप है, तो वो कल्पित रूप है, ठीक है। और कभी-कभी पूछ पूछ देते हैं कि शंकर और पार्वती का कल्पित रूप कौन है, तो वो अर्धनारीश्वर है, ठीक है दोस्तों, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन तेरह नंबर, तेरह नंबर क्या है, नारी तो यहाँ नारी होगा, नारी तो हम हो ही करी तब न किया विचार, जब जानी तब परिहरी नारी महाविकार। ये पंक्ति किस पाठ से है? तो देखिए नारी तो हम हो ही करी तब न किया विचार, जब जानी तब परिहरी नारी महाविकार, ये पंक्ति जो है ना वो अर्धनारीश्वर पाठ से है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं चौदह नंबर। चौदह नंबर क्या है कि परशुराम की प्रतीक्षा के लेखक कौन है? तो परशुराम की प्रतीक्षा के जो लेखक है रामधारी सिंह दिनकर है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं पंद्रह नंबर, युद्ध और शांति। युद्ध और शांति की समस्या पर लिखी गई काव्य कृति का नाम क्या है? तो देखिए युद्ध और शांति की समस्या पर लिखी गई काव्य कृति का नाम कुरुक्षेत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों सोलह नंबर, सोलह नंबर क्या पूछा गया है कि अर्धनारीश्वर कल्पित रूप है। देखिए आप सभी को बताए ना कि अर्धनारीश्वर जो कल्पित रूप है वो शिव और पार्वती का है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं सत्रह नंबर। सत्रह नंबर क्या है, गांधारी कौन थी? तो गांधारी दुर्योधन की माँ थी। और अगर ऐसे पूछ दे कि दुर्योधन की माँ का नाम क्या था तो आप सभी को याद रखना है गांधारी था। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं दोस्तों अठारह नंबर, प्रेमचंद क्या थे? तो प्रेमचंद जो है कथाकार थे। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं उन्नीस नंबर, दिनकर का जन्म कहाँ कब हुआ था? तो आप सभी को बताए ना, दो से तीन बार बताए इसी क्लास में। रामधारी सिंह दिनकर का जन्म तेईस सितंबर 1908 को बिहार के बेगूसराय जिला में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं ट्वेंटी नंबर, दिनकर किस युग के कवि है? तो दिनकर जो है वह छायावादोत्तर युग के कवि है। दिनकर कौन से युग के कवि है? छायावादोत्तर युग के। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं ट्वेंटी वन नंबर, ट्वेंटी वन क्या है कि संस्कृति के चार अध्याय किसकी कृति है? तो देखिए संस्कृति के चार अध्याय के जो लेखक है तो वो है यानी रामधारी सिंह दिनकर। ठीक है दोस्तों, इसका राइट आंसर होगा रामधारी दिन, Singh Dinkar. Next question twenty two number last question कि दिनकर को किस कृति पर भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त हुआ? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ये क्वेश्चन आपका पूछा गया क्वेश्चन है। और इससे पहले आप सभी को बताएँ कि दिनकर को जो यानी भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था तो वो उर्वशी कृति पर मिला था। ठीक है, इसका राइट आंसर होगा उर्वशी। तो चलिए दोस्तों, हम लोग का जो है यहाँ चैप्टर फोर अर्धनारीश्वर का पूरे चैप्टर का निचोड़ एक ही वीडियो में कंप्लीट हो रहा है। तो जो भी स्टूडेंट को क्लास अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों में शेयर करना नहीं भूलिएगा दोस्तों। और पीडीएफ के लिए आप लोग टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अपना पढ़ाई करते रहें और अपना ख्याल रखें।